हेलो दोस्तो स्वागत थे आप सभी का हमारे यूटूब चनल में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं बिहार राज्य के अररिया जिला के बारे में तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और वे वीडियो देखने के लिए नीचे दिये हुए लाल कलर के बटन को दबा कर हमारे चनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजिएगा तो दोस्तो अररिया जिला यह जिला भरत देश के बिहार राज में इस्तित बिहार के कुल और तीस जिलों में से एक अररिया जिला के नाम से जाना जाता है अररिया जिला बिहार के पुरो भाग की ओर बसा हुआ है जिस वज़ा से इस जिले की सीमा नेपाल देश से मिलती है अररिया जिले का हेड़ कौर्टर ओपिस अररिया सहर में मौजूद है और अररिया जिला पूनिया मंडल के अंतरगत आता है अररिया जिला के पुडोसी जिले का नाम किसंगन जिला, पूनिया जिला, सुपोल जिला और मधेपुरा जिला है अररिया जिला के इतिहास के बारे में हम आपको बताएं तो यह जिला पहले पूनिया जिले का हिस्सा हुआ करता था लेकिन बाद में पूनिया जिला से अररिया को अलग कर दिया गया और सन अनिस्सो नब्बे में पुन्याजिला के बटवारे के समय अرडियाजिला की अस्थापना हुई थी चतरफल की बात करे तो अरडियाजिले का कुल चतरफल 1830 वर्ग किलो मीटर में फइला हुआ है और आबादी की बात करें तो वर्स 2021 के जनगर्णा के अनुसार अररिया जिला की कुल आबादी 28,11,570 है इस दिले का अउस्ट लिंगन पात 921 के करीब है यानि की अररिया जिला में 1000 पूरुस पर 921 महिला है अररिया जिला में 9 बलोक, 16 पूलिस स्टेशन, 1 लोकसभा, 6 विधानसभा, 3 नगर्पालिका, 11 मुक्य सरकारी अस्पताल, 3 सरकारी कॉलेज, 11 बैंक, 1 विजली घर और 751 गाओं में बटा हुआ है भासा की बात करे तो अररिया जिला का मुक्य भासा भोजप्यूरी, उर्दू, मैथली और हिंदी है अररिया जिला के मुक्य नदी का नाव डालफीन नदी है, डालफीन नदी के किनारे पर बसा, यह जिला बिहार की राजधानी पटना से महज, 320 किलोमीटर, तथा देश की राजधानी, देली से लगबग, 321 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है इस जिला का वाहन पंजिकन संख्या, B, R, 38 सडक रास्ते की बात करें तो, इस जिला में कई ऐसे छोटे बड़े सडक है, जिसके माध्यम से यहां के लोग विहार के बड़े-बड़े सहरों में जा सकते हैं वैसे इस जिला के माध्यम से नेशनल हाईवे संख्या, संतावन गुजरती है, जो आगे चलकर बिहार के बड़े-बड़े सहरों के साथ जूरती है इस जिला बस के माध्यम से भी पड़ोसी जिला और जिला के छोटे बड़े गाउं तक भी बस सेवा मुईया परदान कराती है रेल्बे स्टेशन की बात करें तो अररिया जिला में कोई खास मुख्य रेल्बे स्टेशन नहीं है जिसके वज़र से यहाँ के लोगों को काफी तकलीफ होती है बात करें तो यहाँ पर अररिया कोट रेल्बे स्टेशन है जो की एक छोटा मोटा रेल्बे स्टेशन है पढ़ेलिके हैं जोकी तिर्पन परतिसत है यानि की यहां कि आबादीके अनुसार तिर्पन परतिसत लोग पढ़ेलिके हैं जिसमें की पूरुस्व weit महिला दोनों सामीर हैं इस जिले की कुछ महत्वपूर्ण स्कूल वा कॉलेज के नाम इस प्रकार है अरधिया कॉलेज, फॉर्बस गंज कॉलेज, मोती बावो इस्ट्यूट, आजाद अकैडमी, के एन इंटर कॉलेज, आई टी आई कालेज, फॉर्बस गंज, गॉर्मेंट पॉल्टकली कॉलेज, यह सब इसी जिला में मौजूद हैं, जो कि यहां के बच्चों को पढ़ने में अपनी सहायता देते हैं, अस्पताल की बात करें तो इस जिला में कई ऐसे सरकारी अस्पताल भी सामिल है, इसके अरावा कुछ प्राइबेट अस्पतालों में सुमार, सीटी होस्पिटल, बिराट आई होस्पिटल, सरिया नर्सिग होंग, इस्वर द्याल होस्पिटल, जीवन होस्पिटल, एस आर होस्पिटल, डाक्टर अकास नेरंजर होस्पिटल, यह सभी सामिल हैं, यह जितने भी अस्पताल हैं, सभी इसी जिला में मौजूद हैं, जो क यहां के लोगों को स्वस्त रहने में अपना योगदान देते हैं पर्याटन अस्तल की बात करें तो अररियाजिला खुपसूर्ती के खजानों से पूरी तरह से भरपूर वो मसुहूर है यहां पर कई ऐसे घूमने के अस्थान है जहां पर लोग घूम सकते हैं नेपाल के सटे में बसा यह जीरा पूरी तरह से सवंदर्व और परकिर्ट के मोहित अंगों में एक है यहां के कुछ महत्तोपूर परेटक अस्थल में सुमार रानी गंज ब्रिच वाटिका बायो डिनर सिटी पार्क माता असावर मंदीर दबिरियल ग्राउंड सीवा मंदीर काबा मंजीद हनुमान मंदीर आधी नामों से लोग काफी वाकी भय हैं यह वो नाम है जो की अररिया जिला की खुबशूर्थी को दोगुना करते हैं यहां पर काफी मात्रा में लोग घूमते रहते हैं बात करने बेवसाई की तो इस जिला के लोग खेती और थे बेवस्ता पर जाधा निर्वर राते हैं डाल्फी नदी के किनारे पर बसे होने के कारण यहां की मिट्टी काफी उपजाऊ है और यहां के लोग काफी हत्त खेती और थे बेवस्ता पर निर्वर राते हैं अररिया जिला के मुख्य फसल, धान, गेहु, मक्का, बाजरा, जुआर, आधी है वैसे इस जिला में चीरी मिल के भी कुछ कार खाने हैं जहां पर लोग काम करते हैं इसके अलावा कई प्राइवेट और सरकारित संस्थाव में भी लोग यहां पर काम करते हैं लेकिन यहां पर सिच्छा के बहुत ही कमी है अररिया जिला के कुछ महत्तुपूर महान बेक्तियों में सुमार फणिस्वर नाथ रेणू जो की हिंदी साहित के प्रमुख लेखक ते उनका जर्म यहां ही पर अररिया जिला में हुआ था हाँ दोस्तो फणिस्वर नाथ रेणू यही के थे इसके अलावा कौसर खालिद जो की महाराष्ट में IPS सुबद्रा राय जो की सरसा ग्रूप चेंड ग्रूप की चेर्बैन और एक भोहती अच्छी बैक्ति दोस्तो और अरिया जिला के बारे में आपकी क्या राय है हमें नीचे कोमेंट करकर जरू बताइएगा वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजेगा और चैनल पर पहले बारा है तो चलो को सब्सक्राइब करकर बेल ऐकन को प्रेस कर दीजेगा